Probing the sleuths. Probe का मतलब होता है जांच करना और स्लूथ का मतलब होता है जासूस। तो ये editorial जो पूरा की पूरा है ये आधारित है एक केस पे। अब ये पूरी की पूरी जो कहानी है ना वो सारी हमें editorial पढ़ने के दौरान समझ आ जाएगी। तो Probing the sleuths कि भाई जासूस, जासूसी, ये जो स्लूथ का मतलब मैंने आपको बताया जासूस, तो जासूसों से संबंधित जो केस है यानी कि उनकी जांच करना, ये जो जासूस हैं उनकी जांच करना, इससे संबंधित है ये पूरा case. CBI probe into ISRO spy case masterminds, कि भाई सीबीआई की जांच, सीबीआई प्रोब किस चीज़ में, into ISRO spy case mastermind, कि भाई ये जो इसरो से जुड़ा हुआ, जासूसी से जुड़ा हुआ जो केस है ना, इसके मास्टरमाइंड कौन थे। देखो क्या था, ये जो नाम्बी नारायणन है ये कौन है, ये साइंटिस्ट हैं इसरो के। तो इनके ऊपर आरोप लगाया गया था, या आप ये कह सकते हो कि भाई इनको जो है फंसाया गया था, इनके ऊपर आरोप लगाया गया था, इस मतलब झूठे आरोप थे ये, बाद में इनको अदालत के द्वारा जो है बरी कर दिया गया, बाइज्जत इनको बरी कर दिया गया कि भाई ये आरोप जो है झूठे थे। तो ये जो पूरा की पूरा केस चला इसरो से जुड़ा हुआ, जो सारा की सारा जासूस से जुड़ा हुआ जो केस था, इसके पीछे मास्टरमाइंड्स कौन थे, इसकी जांच सीबीआई को दी गई है ना। तो ये जो जांच है is a much needed step forward. Step forward मतलब आगे की ओर कदम बढ़ा-, बढ़ाना, मच नीडेड यानी जिसकी सर्वाधिक जरूरत थी। तो यानी कि इस केस में सीबीआई जांच की सर्वाधिक जरूरत थी, ये स्टेप जो है बहुत ही अच्छा है, एक आगे मतलब आगे ले जाने वाला स्टेप है ये, है ना। The Supreme Court's order tasking the CBI to look into, look into का मतलब होता है किसी चीज़ की जांच करना। तो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है, क्या सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है और उस आदेश के तहत सीबीआई को ये टास्क दिया है। टास्किंग द सीबीआई का मतलब है सीबीआई को ये काम सौंपते हुए to, to look into the justice D K Jain committee report, कि भाई सीबीआई क्या करे, एक रिपोर्ट आई है जस्टिस डी के जैन कमेटी की, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट को सीबीआई देखे। अब ये जो रिपोर्ट आई है जस्टिस डी के जैन कमेटी ने जो रिपोर्ट दी है, ये रिपोर्ट किसके बारे में है, on the action to be taken against those. ये रिपोर्ट है इस बारे में कि जो एक्शन लिया जाना है, on the action to be taken, जो एक्शन लिया जाना है अगेंस्ट किन लोगों के खिलाफ, उन लोगों के खिलाफ दोज हु इम्प्लीकेटेड। इम्प्लीकेट का मतलब होता है फंसाना। स्पेस साइंटिस्ट यानी कि वे लोग जिन्होंने ये जो स्पेस साइंटिस्ट है ना, जो अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित जो वैज्ञानिक हैं नाम्बी नारायण, इनको फंसाया इन द In the ISRO espionage case of 1994, कि भाई ये स्पियॉन्ज लिखा हुआ है ना, स्पियॉन्ज का मतलब यही होता है जासूस, तो ये इसरो से जुड़ा हुआ जो जासूसी का केस है उन्नीस सौ चौरानवे का ये केस है। तो इस केस में ये जो साइंटिस्ट नाम्बी नारायण है, इसे किन लोगों ने फंसाया, इसके ऊपर डीके जैन कमेटी ने जो है अपनी रिपोर्ट दी है कि भाई जिन लोगों ने फंसाया उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया जाना चाहिए। इस संबंध में डीके जैन कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दी है और इस रिपोर्ट को देखते हुए सीबीआई को अपनी कार्रवाई आगे करनी है। तो is a logical and much needed, अब ये जो इज आया ना, ये आया इस ऑर्डर के लिए ना कि भाई जो पूरा की पूरा ऑर्डर है यह एक तार्किक एंड मच नीडेड और जिसकी सर्वाधिक जरूरत थी, एक ऐसा कदम है, स्टेप फॉरवर्ड, आगे ले जाने वाला कदम है ये। इन इंश्योरिंग, ये सुनिश्चित करने में, अकाउंटेबिलिटी फॉर, अकाउंटेबिलिटी का मतलब है किसी को रेस्पॉन्सिबल ठहराना, किसी का उत्तरदायित्व तय करना। In ensuring accountability for the suspected framework, suspected मतलब है कि भाई जिसके ऊपर आपको डाउट है, संदिग्ध। फ्रेम अप का मतलब है कि भाई वास्तव में क्या फंसाया गया था इनको, है ना, कि भाई जिन लोगों ने, जो लोग संदिग्ध हैं, कि भाई जिन लोगों ने ये पूरी की पूरी साजिश रची और उस साजिश के तहत मिस्टर नाम्बी नारायण को फंसाया है ना, कि भाई किन लोगों ने ये फ्रेम अप किया, किन लोगों ने ये जाल बुना, तो वो जो भी संदिग्ध हैं उनको दोषी ठहराया जाए, उनको जिम्मेदार ठहराया जाए, ये सुनिश्चित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है बहुत ही मच नीडेड स्टेप है। Representing a dark but brief chapter in the annals. Annals का मतलब होता है एक तरीके से हिस्ट्री, कि भाई ये एक काला, एक काले अध्याय का प्रतिनिधित्व करते हुए, बट ब्रीफ, ब्रीफ का मतलब है संक्षिप्त, कि भाई एक काला अध्याय है, ये चैप्टर है in the annals of police investigation in the country, कि भाई पुलिस के द्वारा जो इन्वेस्टिगेशन की जाती है हमारे देश में, है ना, यानी कि अगर हम पुलिस का इतिहास देखें ना, एनल्स, यहाँ पे एनल्स का मतलब है इतिहास, कि अगर हम पुलिस का इतिहास देखें तो पुलिस के द्वारा ये जो जांच की गई मिस्टर नाम्बी नारायण के संदर्भ में, तो ये जांच जो है एक काले अध्याय के रूप में कह सकते हो आप इस जांच को। The case was based on, भाई पुलिस ने ये जो केस मिस्टर नाम्बी नारायण के खिलाफ दर्ज किया और जांच की, तो ये केस किस बात पे आधारित था? The case was based on unfounded suspicion. Unfounded मतलब है जिसका कोई आधार ना हो, सस्पिशन का मतलब है डाउट, शक। स्पार्क्ड बाय, स्पार्क्ड बाय का मतलब क्या होता है? स्पार्क का मतलब होता है प्रज्वलित करना। स्पार्क्ड बाय मतलब इस केस को हवा कहाँ से मिली, इस केस को आग कहाँ से मिली? By the arrest of two Maldivian women. देखो क्या हुआ कि मालदीव की दो महिलाओं की गिरफ्तारी हुई और उन महिलाओं ने जो कुछ अपने स्टेटमेंट्स दिए, वे स्टेट्स में, वे स्टेटमेंट्स आधार बने पुलिस के लिए मिस्टर नाम्बी नारायण के खिलाफ कार्रवाई करने के। एंड द क्लेम्स, तो ये जो मालदीवियन वीमेन अरेस्ट की गई और उन्होंने जो दावे किए, and the claims they made, जो दावे उन्होंने किए, दो, जो दावे उन्होंने बनाए, they made in their statements to the police, कि दो मालदीवियन वीमेन जो कि पुलिस के द्वारा अरेस्ट की गई, उन्होंने अपने जो दावे किए पुलिस के दौरान, जो स्टेटमेंट्स उन्होंने दिए, जो बयान उन्होंने दिए, उसमें जो दावे दिए, जो दावे किए ना उन्होंने, उस, उन दावों से इस बात को स्पार्क मिली, इस बात को अग्नि मिली कि एक तरीके से मिस्टर, पुलिस ने जो है मिस्टर नाम्बी नारायण के खिलाफ एक तरीके से केस की शुरुआत की। The Kerala police arrested Mister Narayanan based on, based on का मतलब है इस बात पे, इस बात को आधार बनाते हुए। तो केरल की जो पुलिस है उसने मिस्टर नारायण को अरेस्ट किया बेस्ड ऑन सस्पिशन, इस डाउट के आधार पे, इस शक के आधार पे, that he was among those, कि मिस्टर नाम्बियान जो थे वो उन लोगों में से थे, he was among those sharing official secrets relating to space technology, जो कि शेयर कर रहे थे। शेयर करना मतलब साझा करना, official secrets relating to space technology, कि भारत की स्पेस टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए जो भी दस्तावेज हैं उन दस्तावेजों को एक तरीके से आप कह सकते हो कि शेयर किया जा रहा था मिस्टर नारायण द्वारा अन्य लोगों के साथ में ना, ये editorial कहना चाह रहा है शेयरिंग ऑफिशियल सीक्रेट्स, कि भाई जो भी आधिकारिक सीक्रेट्स होते हैं हमारे, जो भी गोपनीय बातें होती हैं रिलेटिंग टू स्पेस टेक्नोलॉजी, यानी कि स्पेस टेक्नोलॉजी से संबंधित गोपनीय जो बातें थी उन्हें मिस्टर नारायणन अन्य लोगों के साथ शेयर कर रहे थे। तो relating to space technology and missions to foreign agents, foreign agents तो यानी कि विदेशी जो लोग हैं, विदेशी जो एजेंट्स हैं, उन एजेंट्स के साथ में हमारी जो स्पेस टेक्नोलॉजी है या हमारे जो स्पेस मिशन है उससे संबंधित गोपनीय जानकारी मिस्टर नारायण के द्वारा फॉरेन एजेंट्स से शेयर की जा रही थी। ये आधार था पुलिस का ना, ये पुलिस का शक था मिस्टर नारायण पे, और इस प्रकार से पुलिस ने मिस्टर नारायण के खिलाफ कार्रवाई शुरू की। After the investigation was transferred, after the investigation, ये मेरे ख्याल से ये होना चाहिए, after the investigation the case was transferred to the CBI in a matter of weeks. कि भाई क्या हुआ, इन्वेस्टिगेशन के बाद केरल पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया, उसके बाद में इस पूरे मामले को सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया गया in a matter of weeks, कुछ सप्ताहों के बाद में इस पूरे केस को सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया गया। The central probe agency, probe का मतलब होता है जांच, सीबीआई के लिए कहा गया है केंद्रीय जांच agency, central probe agency recommended, CBI ने बाद में इस बात की सिफारिश की, रिकमेंड किया that the case be closed, कि भाई इस केस को क्लोज कर दिया जाए, है ना, केस बी क्लोज, कि भाई केस को क्लोज कर दिया जाए। हाईलाइटिंग, इस बात को हाईलाइट करते हुए, है ना, इस बात को प्रकाश में लाते हुए, भाई सीबीआई ने कहा केस को क्लोज कर दिया जाए, लेकिन केस को क्लोज कैसे कर दिया जाए, हाईलाइटिंग, इस बात को हाईलाइट करते हुए सीबीआई ने इस चीज को हाईलाइट किया। ग्रेव लैप्सेस, ग्रेव का मतलब होता है गंभीर, लैप्स का मतलब होता है खामी, दोष, कि भाई ये जो पूरा की पूरा केस है उस केस के संबंध में सीबीआई ने कहा कि इसमें कई सारी भूल है, इसमें कई सारे दोष हैं, बहुत ही गंभीर गंभीर दोष हैं इन द प्रोब, कि भाई ये जो पूरी की पूरी जांच की गई पुलिस के द्वारा, इस जांच में कई गंभीर खामियां हैं।
And the complete lack of evidence, और इस पूरी जांच में जो है एविडेंस का अभाव है ना, इसमें मतलब ये पूरा जो केस है ना, इसमें किसी तरह का कोई पक्का प्रमाण नज़र नहीं आता। तो इन बातों का हवाला देते हुए सीबीआई ने कहा कि इस केस को क्लोज किया जाए। When the Supreme Court awarded a compensation of rupees 50 lakh, जब सुप्रीम कोर्ट ने प्रदान किया, यहाँ अवार्ड का मतलब है प्रदान करना, कंपनसेशन का मतलब होता है हर्जाना, क्षतिपूर्ति, of rupees 50 lakh to the scientist in 2018। देखो ये जो पूरा केस जो था, इस केस में क्या हुआ, 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने मिस्टर ये जो नाम्बी नारायणन हैं, इनको 50 लाख रुपए हर्जाने के तौर पे प्रदान किए। इस बात को ध्यान में रखते हुए, taking into account, take into account का मतलब होता है इस बात को अपनी जानकारी में लेते हुए, इस बात को ध्यान में रखते हुए, the damage to his honour and dignity, कि भाई मिस्टर नाम्बी नारायणन जो हैं उनकी, उनके सम्मान को, उनकी प्रतिष्ठा को जो नुकसान हुआ है, इस बात को ध्यान में रखते हुए 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने हर्जाने के तौर पे ये तय किया कि मिस्टर नाम्बी नारायणन को 50 लाख रुपए दिए जाएं। Following the arrest on grave charges, following का मतलब है अनुसरण करते हुए, फॉलो करते हुए, the arrest on grave charge, grave का मतलब है गंभीर, कि भाई जो गंभीर आरोप मिस्टर नाम्बी नारायणन पे लगे, following the arrest on grave charges, कि भाई मिस्टर नाम्बी नारायण पे गंभीर आरोप लगाए गए, उसके बाद में उनकी गिरफ्तारी, इसके बाद में उनकी गिरफ्तारी हुई, and the interrogation that followed, गिरफ्तारी के बाद में उनसे पूछताछ हुई, पूछताछ हुई है ना, that followed का मतलब है कि भाई पहले गिरफ्तारी हुई, उसके बाद में क्या हुआ, उनकी फिर इंटरोगेशन हुई। तो इन सब के चलते उनके सम्मान को और उनकी प्रतिष्ठा को जो नुकसान पहुंचा है, है ना, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में एक तरीके से कहा कि भाई ये केस जो है एक तरीके से गलत इल्ज़ाम थे इनके ऊपर और उनको 50 लाख रुपए हर्जाने के तौर पे दिए। तो उस दौरान क्या हुआ था, जब ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये बात कही गई थी, जब इनको हर्जाने के तौर पे 50 लाख रुपए दिए गए थे, it was widely expected, यह व्यापक रूप से उम्मीद की गई थी। वाइडली एक्सपेक्टेड मतलब सभी लोगों ने, आप कह सकते हो कि व्यापक रूप से ये एक्सपेक्टेशन की गई थी that police officers who framed him ought to be proceeded against too. तो कि भाई ये आशा की गई थी चारों तरफ कि जिन पुलिस ऑफिसर्स ने उनके खिलाफ कार्रवाई की थी, हु फ्रेम्ड हिम, फ्रेम का मतलब है वही एक तरीके से फंसाना है ना, झूठा केस निर्मित करना, हु फ्रेम्ड हिम यानी कि वे पुलिस, केरल के वे पुलिस ऑफिसर्स जिन्होंने मिस्टर नाम्बी नारायण के खिलाफ केस दर्ज किया था, ought to be, ought to be का मतलब है ऐसा होना चाहिए, प्रोसीडेड अगेंस्ट टू, कि भाई प्रोसीड का मतलब है उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू होना, अगेंस्ट टू कि भाई ऐसा भी होगा, तो कई लोगों ने ये उम्मीद की थी कि भाई ठीक है, इनको हर्जाने के तौर पे इतने पैसे दे दिए गए और एक तरीके से इनको बरी कर दिया गया, लेकिन साथ ही साथ ये उम्मीद भी की गई थी कि जिन पुलिस ऑफिसर्स ने इनको फंसाने की कोशिश की थी उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, है ना, ऑट टू बी। देखो यहाँ पे हम शुड का प्रयोग भी कर सकते थे, शुड का मतलब ही चाहिए होता है, लेकिन जब मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी से जुड़ी हुई कोई बात होती है, नैतिक दायित्व से जुड़ी हुई कोई बात होती है, तो शुड की जगह हम ऑट का प्रयोग कर लेते हैं ना, ought to. The court formed a committee. इसके बाद में क्या हुआ, ये 2018 का अपना फैसला दिया ना सुप्रीम कोर्ट ने, इसके बाद में अदालत ने क्या किया, कोर्ट ने क्या किया, एक कमेटी का निर्माण किया, हेडेड बाय, हेडेड बाय का मतलब है उस कमेटी की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई, जस्टिस जैन के द्वारा। अब ये जस्टिस जैन कौन है, अ रिटायर्ड अपेक्स कोर्ट जज। अपेक्स का मतलब होता है सुप्रीम, है ना, बिल्कुल शीर्ष। अ रिटायर्ड अपेक्स कोर्ट जज, तो मिस्टर जैन जो हैं यह एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज हैं। इनकी अध्यक्षता में एक कमेटी निर्मित की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फॉर द पर्पस, इसी पर्पस के लिए, है ना, कि भाई इसी पर्पस के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी निर्मित की। द पैनल्स रिपोर्ट, तो ये जो कमेटी थी, है ना, ये जो पैनल बना, है ना, ये जो पैनल का मतलब क्या होता है, एक विशेषज्ञ लोगों का समूह। तो ये जो कमेटी बनी, the panel's report was submitted recently, अभी हाल ही में ये जो रिपोर्ट थी कमेटी की, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की गई, जमा की गई। And the centre supported the demand for follow up action, और केंद्र ने जो है इस बात को सपोर्ट किया है, है ना, इस डिमांड को सपोर्ट किया है। कौन सी डिमांड को, for follow up action. Follow up action का मतलब है कि भाई इसके अब इस मैटर के ऊपर पूरा की पूरा जो है फॉलो अप किया जाना चाहिए, इस मैटर के ऊपर पूरा की पूरी कार्रवाई की जानी चाहिए, इस कार्रवाई का केंद्र सरकार ने सपोर्ट किया है। सिग्निफिकेंटली, सिग्निफिकेंट का मतलब क्या होता है, महत्वपूर्ण, यानी कि महत्वपूर्ण रूप से द कोर्ट हैज मैंडेटेड, मैंडेटेड का, मैंडेट का मतलब होता है एक तरीके से ऑर्डर देना, टू से समथिंग, है ना, मतलब ऑफिशियली आप जब किसी को कुछ करने के लिए कहते हो ना, उसको बोलते हैं mandate. The court has mandated that the reports contents be kept confidential. देखो कोर्ट ने इस बात को, इस बात का प्रावधान निर्मित किया है कि ये जो रिपोर्ट आई है डी के जैन, है ना, ये जो रिपोर्ट आई है इसकी जो विषय वस्तु है, इसका जो कंटेंट है, इसको गोपनीय रखा जाए। कॉन्फिडेंशियल का मतलब है इस रिपोर्ट का जो भी कंटेंट्स है, जो भी विषय वस्तु है, इसे गोपनीय रखा जाए। वाइल जबकि being forwarded to the CBI for a decision, और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, बीइंग फॉरवर्डेड का मतलब है कि इसको आगे भेजना, to the CBI for a decision on how to proceed further. साथ ही साथ अदालत की तरफ से ये डिसीजन लिया गया है कि सीबीआई के पास जो है इस पूरे मामले को फॉरवर्ड किया जाए कि भाई सीबीआई जो है डिसीजन ले कि किस तरह से अब इस केस में आगे की कार्रवाई करना है। देखो दो बात अदालत ने कही है कि एक तो सीबीआई को ये काम सौंपा जाए कि सीबीआई इस केस में आगे किस तरह से जो है काम करेगी, यानी कि सीबीआई को क्या करना है। अब सीबीआई को ये देखना है कि भाई वे पुलिस ऑफिसर्स जिन्होंने मिस्टर नाम्बी नारायण को गिरफ्तार किया था ना, तो उस मैटर में जो है सीबीआई प्रोसीड करना चाहती है। लेकिन साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने ये बात भी कही है कि ये जो मिस्टर डी के जैन की जो रिपोर्ट आई है, उन्होंने जो रिपोर्ट दी है, उसकी जो विषय वस्तु है उसे कॉन्फिडेंशियल रखा जाए, उसे गोपनीय रखा जाए। अब देखो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा है। एक तो हो गई हमारी ये जो कमेटी है इसकी रिपोर्ट, दूसरी बात सीबीआई जब जांच करेगी उसकी जो रिपोर्ट आएगी, तो इन रिपोर्ट्स में किसी तरह का कोई विवाद पैदा ना हो जाए, है ना, इन दोनों रिपोर्ट्स में, है ना। तो एक तरीके से भाई बाद में हम देख पाएंगे ना बिल्कुल ठीक तरीके से कि हाँ मिस्टर डी के जैन की तरफ से क्या रिपोर्ट आई है और मिस्टर और सीबीआई की तरफ से क्या रिपोर्ट आई है। तो शायद इसलिए इस बात को गोपनीय रखने के लिए अदालत ने कहा है। The element of secrecy, कि भाई ये जो गोपनीयता का तत्व है, मे सीम ऑड, ये अजीब प्रतीत हो सकता है। सीम का मतलब है प्रतीत होना, कि भाई ये जो गोपनीयता की बात है ये थोड़ी अजीब प्रतीत हो सकती है। But avoiding any contestation, contestation का मतलब होता है विवाद, ऑन इट्स फाइंडिंग्स, कि भाई सीबीआई की तरफ से क्या नतीजे आते हैं, है ना, या फिर ये जो डीके जैन कमेटी की तरफ से जो क्या फाइंडिंग्स आई हैं, क्या परिणाम आए हैं, तो इन अवॉइड का मतलब है बचने के लिए, तो किसी भी तरह के विवाद से बचने के लिए, which are to be treated as the outcome of a preliminary inquiry, भाई ये जो एक तरीके से, but avoiding any contestation on its findings which are to be treated, कि भाई ये एक तरह से मिस्टर ये जो डीके जैन कमेटी की तरफ से जो भी फाइंडिंग्स आए हैं, जो भी नतीजे आए हैं, उनको ट्रीट किया जाना है एज the outcome का मतलब है परिणाम ऑफ प्रिलिमिनरी इंक्वायरी, कि भाई एक तरीके से प्रिलिमिनरी इंक्वायरी का मतलब है कि भाई ये जो प्राथमिक जांच की गई, इस प्राथमिक जांच के दौरान क्या परिणाम आए हैं ना, इस तरह से ट्रीट करेंगे हम इस रिपोर्ट को। Will indeed be helpful in the agency proceeding on merits, will indeed be helpful, यह वास्तव में सहायक होगा इन द एजेंसी सीबीआई के लिए प्रोसीडिंग ऑन मेरिट्स, मेरिट्स का मतलब है गुण दोष, है ना, कि भाई किसी के करेक्टरिस्टिक या गुण, है ना। प्रोसीड ऑन, प्रोसीड ऑन का मतलब है कार्रवाई को, कार्रवाई को जारी रखना, है ना। तो एक तरीके से ये जो रिपोर्ट आई है उसके जो नतीजे आए हैं, है ना, तो इन नतीजों को या इन रिपोर्ट्स को गोपनीय रखा गया है ना। तो editorial ये कहना चाह रहा है कि भाई ठीक है कि ये जो इसके रिपोर्ट्स हैं ये प्रिलिमिनरी इंक्वायरी के माध्यम से हमें प्राप्त हुए, अब जो सीबीआई क्या आगे प्रोसीड करती है ना, तो उसमें जो है सहायता मिलेगी इससे। When it awarded compensation, award का मतलब है प्रदान करना, कंपनसेशन यानी हर्जाना। तो सुप्रीम कोर्ट के लिए कहा जा रहा है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने मिस्टर नाम्बी नारायण को हर्जाना दिया, the court was quite convinced, तो अदालत इस बात को लेकर आश्वस्त थी that the initial probe was malicious, कि जो प्रारंभिक जांच, इनिशियल प्रोब का मतलब है कि भाई जो प्रारंभिक जांच इस केस में की गई वह दुर्भावनापूर्ण थी। मेलिशियस का मतलब है दुर्भावना से भरी हुई। The criminal law was set in motion without any basis, mister Nambi Narayan के खिलाफ एक तरीके से आपराधिक कानूनों को लाया गया। वाज सेट इन मोशन का मतलब है उनके खिलाफ आपराधिक कानूनों का प्रयोग किया गया बिना किसी आधार के, without any basis.
It was initiated, mister Nambi Narayan के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई। इनिशिएट का मतलब प्रारंभ करना। On some kind of fancy और नोशन, नोशन का मतलब होता है अवधारणा, फैंसी का मतलब है कि भाई आप अपनी इमेजिनेशन से कुछ भी करते हो ना, उसको बोलते हैं फैंसी। तो इट वाज इनिशिएटेड, तो अदालत का ये मानना था, सुप्रीम कोर्ट का ये मानना था कि भाई ये जो कार्रवाई शुरू की गई ये अपने मन से ही, इमेजिनेशन से शुरू कर दी गई है ना, अपने मन में ही आपने कुछ अवधारणा बना ली और इस, उस हिसाब से पुलिस ने जो है कार्रवाई शुरू कर दी। इट हैड ऑब्जर्व, यहाँ पे इट आया सुप्रीम कोर्ट के लिए, इट हैड ऑब्जर्व, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया था। It is rare in India, यह भारत में बहुत दुर्लभ है, दैट दोज फाल्सली इम्प्लीकेटेड, कि वे व्यक्ति जिनको कि झूठे तरीके से फंसाया जाता है और मैलिशियसली अरेस्टेड, या फिर जिनको दुर्भावना के चलते गिरफ्तार किया जाता है ऑन ग्रेव चार्जेस, कि भाई जिनको दुर्भावना के चलते गंभीर आरोप लगाते हुए गिरफ्तार किया जाता है, गेट जस्टिस, उनको जस्टिस मिलता है। ऐसा भारत में बहुत दुर्लभ होता है। भारत में यह बात बहुत दुर्लभ है कि जिनको झूठा फंसाया जाता है या फिर जिनको गंभीर आरोपों के आधार पे दुर्भावनापूर्ण तरीके से गिरफ्तार किया जाता है उन्हें जस्टिस प्राप्त हो, ऐसा बहुत दुर्लभ होता है भारत में। The police are given to using questionable methods, the police are given to using questionable methods, कि भाई पुलिस जो है उसे दिया जाता है, क्या दिया जाता है कि भाई पुलिस यूज कर सकती है क्वेश्चनेबल मेथड्स, कि भाई पुलिस जो है एक तरीके से सवाल पूछती है ना, पुलिस जो इंटरोगेशन करती है, तो पुलिस को, police are given to using questionable methods, कि भाई पुलिस जो है प्रश्न पूछ सकती है, इस तरह के मेथड्स का इस्तेमाल कर सकती है। And treat the gravity of the charge as something that necessitates stronger and more persuasive means of investigation. And treat the gravity, gravity का मतलब है गंभीरता ऑफ द चार्ज, और पुलिस क्या कर सकती है, जो भी आरोप हैं उनकी जो गंभीरता है उसको इस रूप में ट्रीट कर सकती है एज समथिंग दैट नेसेसिटेट्स। देखो ये जो शब्द लिखा हुआ है ना नेसेसिटेट्स, इसका मतलब होता है आवश्यक बना देना, है ना। तो पुलिस आरोप की जो गंभीरता है उसको इस तरह से ट्रीट कर सकती है जो कि आवश्यक बना दे। That necessitates stronger and more persuasive means of investigation. मतलब परसुएसिव का मतलब है और ज़्यादा आग्रह करना, है ना, यहाँ पे है ना कि भाई पुलिस क्या कर सकती है कि आरोपों की जो गंभीरता है उसे इस तरह से ट्रीट कर सकती है कि आरोपों की गंभीरता इस बात को, इस बात की ज़रूरत बना देती है कि पुलिस क्या करे, stronger and more persuasive means का मतलब है एक तरीके से किन चीज़ों का आप प्रयोग कर रहे हो, ऑफ इन्वेस्टिगेशन, कि पुलिस अपनी जांच के दौरान और भी ज़्यादा सख्त तरीके अपना सके।
दैट, कोई भी वाक्य जब दैट से शुरू होता है ना तो उसका मतलब होता है यह बात की। That Mister Narayanan has succeeded in the battle, कि भाई ये जो पूरा की पूरा युद्ध था, जस्टिस पाने की जो लड़ाई थी, उस लड़ाई में मिस्टर नारायण जो है सफल हुए हैं। फॉर रेस्टोर, रेस्टोर का मतलब होता है पुनः बहाल करना, पुनः स्थापित करना। For restoring his honour is a matter of relief, is a matter of relief, यह राहत की बात है कि मिस्टर नारायण इस लड़ाई में जीते हैं और उन्होंने अपने सम्मान को पुनः प्राप्त किया है। But it should be noted, लेकिन इस बात को नोट किया जाना चाहिए that the Kerala government has been resisting, resist का मतलब होता है प्रतिरोध करना, call for disciplinary action, call for का मतलब होता है पब्लिकली डिमांड करना। तो देखो लोगों की तरफ से डिमांड की जा रही है कि डिसिप्लिनरी एक्शन का मतलब होता है अनुशासनात्मक कार्रवाई अगेंस्ट द इर्रिंग, इर्रिंग का मतलब है जिसने गलती की है, पुलिस ऑफिसर्स। देखो केरल सरकार से ये डिमांड की जा रही है कि जिन पुलिस ऑफिसर्स ने, है ना, कि जिन पुलिस ऑफिसर्स ने गलती करते हुए मिस्टर नारायणन के खिलाफ झूठा केस दर्ज किया और उनके खिलाफ कार्रवाई की, तो अब जनता का ये मानना है कि भाई केरल गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, उन पुलिस ऑफिसर्स के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। लेकिन केरल गवर्नमेंट जो है इस मांग का प्रतिरोध कर रही है, रेसिस्ट कर रही है, ये लिखा हुआ है। But it should be noted, लेकिन इस बात को नोट किया जाना चाहिए कि केरल गवर्नमेंट जो है हैज़ बीन लगातार ऐसा करती आ रही है, क्या कर रही है, प्रतिरोध कर रही है। ये जो मांग की जा रही है ना, क्या मांग की जा रही है कि भाई ये जो पुलिस ऑफिसर्स हैं जिन्होंने गलती की इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए, तो इस मांग का प्रतिरोध करती आ रही है केरल गवर्नमेंट। It opposed, Kerala की जो गवर्नमेंट है इसने अपोज किया है ना, किस बात का अपोज किया, द सीबीआई क्लोजर रिपोर्ट, कि भाई सीबीआई ने ये जो रिपोर्ट, क्लोजर का मतलब है किसी केस को क्लोज करना, तो सीबीआई ने ये जो पूरा की पूरा जो केस क्लोज किया था ना, इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था। तो सीबीआई के द्वारा इस केस को जो क्लोज किया गया था, इस मामले का भी केरल गवर्नमेंट ने विरोध किया था। एंड ट्राइड टू रिवाइव, और केरल गवर्नमेंट ने प्रयास किया टू रिवाइव का मतलब है पुनर्जीवित करने का, the investigation by its own police, कि भाई केरल गवर्नमेंट ने अपनी स्वयं की पुलिस के द्वारा इस केस को फिर से पुनर्जीवित करने की कोशिश की। बट थैंकफुली, लेकिन ये तो अच्छा हुआ, but, but thankfully the effort was shot down. Shot down का मतलब क्या होता है, मार गिराना, बाय द सुप्रीम कोर्ट। लेकिन देखो केरल गवर्नमेंट ने तो, केरल गवर्नमेंट ने तो पूरी कोशिश की कि इस केस को पुनर्जीवित किया जाए, इस केस को में दोबारा से पड़ताल की जाए, लेकिन केरल सरकार के जो प्रयास थे उन प्रयासों को सुप्रीम कोर्ट ने ध्वस्त कर दिया।
It would be in the fitness of thing, अब ये बिल्कुल ठीक होगा। फिटनेस ऑफ थिंग का मतलब है कि अब ये बिल्कुल ठीक होगा। इट वुड बी, देखो वुड का प्रयोग करते हो जब आप अपना ओपिनियन देना चाहते हो, जब आप अपना सजेशन देना चाहते हो, तो ये काफ़ी बेहतर होगा, ये मतलब बिल्कुल ठीक रहेगा। If there is no further impediment कि to the CBI in proceeding with its investigation, कि अब सीबीआई जो अपनी इन्वेस्टिगेशन करना चाहती है, है ना, प्रोसीड विथ का मतलब है आगे बढ़ना, है ना, कार्रवाई करना, तो अब सीबीआई जो कार्रवाई करना चाहती है, जो इन्वेस्टिगेशन करना चाहती है, है ना, तो अगर उसमें आगे अगर किसी तरह की कोई बाधा नहीं आती है तो ये बिल्कुल उपयुक्त रहेगा। If there is no further impediment, impediment यानी बाधा, तो ये काफ़ी बेहतर रहेगा कि अब किसी तरह की, है ना, और मतलब किसी तरह की और कोई बाधा आप सीबीआई के मार्ग में नहीं आनी चाहिए, है ना। सीबीआई जो है अपनी प्रोसीडिंग्स कर रही है, पड़ताल कर रही है, किसके खिलाफ पड़ताल कर रही है CBI? Against the officers concern, against the officers, उन ऑफिसर कंसर्न का मतलब है संबंधित, यानी कि सीबीआई जांच कर रही है जिन संबंधित ऑफिसर्स के रिगार्डिंग जांच कर रही है, यानी कि सीबीआई जो है जांच कर रही है उन पुलिस ऑफिसर्स के खिलाफ जिन पुलिस ऑफिसर्स ने मिस्टर नाम्बी नारायण के खिलाफ ये केस दर्ज किया। एंड दैट, और Editorial बताता है, and that the process of restorative justice, restorative का मतलब है, देखो मैंने बताया ना आपको, रेस्टोर का मतलब होता है पुनः बहाल करना, leads to its logical conclusion. Editorial कहता है कि भाई, मतलब Editorial कहता है कि ये मतलब बिल्कुल उपयुक्त होगा कि ये जो पूरा की पूरा केस है जो सीबीआई ने अपने हाथ में लिया है, यानी कि सीबीआई जो है उन पुलिस ऑफिसर्स के खिलाफ पड़ताल करना चाहती है जिन्होंने एक तरीके से ये झूठा केस दर्ज किया था, तो इसमें कोई बाधा नहीं आनी चाहिए। और दूसरी बात, ये जो न्याय को पुनर्स्थापित करने की जो प्रक्रिया है ये कारण बनना चाहिए, lead to its logical conclusion, कि भाई ये पूरी की पूरी जो कहानी है अपने लॉजिकल निष्कर्ष पे पहुंचे, ऐसा होना चाहिए ना। Leads to its logical conclusion, logical का मतलब है एक तरीके से तार्किक, यानी कि इसकी तार्किक निष्पत्ति होनी चाहिए पूरी की पूरी, कि ये जो पूरी की पूरी कहानी जो शुरू हुई है ना, ये सारी की सारी कहानी अपने लॉजिकल एंड तक पहुंचे, है ना। तो ये था हमारा फर्स्ट Editorial.